आप लोग देखो कितने समय से आप लोग मेनत कर रहे हो आयरुवेद में तो निश्चित समझ में आएगा और जहां ये रस समझ में आ गया उसके बाद द्रभ्यगूण विग्यान आपके लिए कुछ नहीं है इसको समझे बगार आगे हम द्रभ्यगूण विग्यान में नही सकते हैं जिस ढंग से सिखाते हो न वह बहुत अच्छा लगता है जिस तरह आप बताते हो रियली अच्छा लगता है इंट्रेस्टिंग लग रहा है जी शर आपने जो अभी शेंड किया ना गुरूप में सर इसी के उपर समझाई यह पढ़िया लगा मुझे अच्छ आपने ना आज बस समझना है बस क्योंकि मैंने लिख करके तो आपको देई दिया लिखना भी नहीं है बस आपने समझना है और कल वीडियो देखकर के आप द्रब्यकूण को समझ सकते हो ना आप अईरुवेद भी कुछ सब कर सकते कुछ ने कर सकते अईरुवेद क्या है आईरुवेद बस यह रस ही है क्योंकि हम पहले से ही यह पढ़ते हुए आये है चरक में व्यादी का कारण जो दोस है दोस किसी कारणों से प्रकुपित होता है और वह जो कारण है आहार और बिहार से कारण क्या हो सकता है आहार और बिहार जैसे ही आहार की बात होगी तो वो आहार पांच महाबूत से सम्मंद रखने वाला होगा पांच महाबूत प्रतिवीजल तेजबायो आकाश और उसके अपने अपनी रस है तो कहीं न कहीं टकराएगा उसे रस में अब उस रस के छोटे छोटे चीजों को समझना जरूरी है तो जैसे हमने पहले बताया था जो द्रब्या है द्रब्या जेतन और अचेतन दो प्रकार के द्रब्या हमने पहले बात किये थे गुरुजी रिकॉर्ट लगा दिशेगा नहाँ लगा दिया चैतन रभ्या और चैतन रभ्या दो तरे के बर कि अगर हम खो गिल से यूँआर्श तॉने ध्रॉज दॉटर लिए से जानोर के वह सब्सक्रार है फिले से साथ्सकीf12 अचितन द्रभ्य जो रशायन खनीज बगर अचितन ने लेकिन रस उन सभी में है कोई मदूर यानि मीठा है कोई कटू यानि कड़वा है कोई तिक्त यानि तिता है कोई लवड यानि नमकिन है कोई अमल यानि कटा है कोई कशाय यानि कशाय यानि कशाय जैसे जैसे जामूर जो चीज है परिपूर्ण है तो जब कोई आदमी चांवल खाएगा तो चंवल में बिद्यमान मदूर रस ही अंदर जाकर कि काम करना है तो कल हमने क्या बात किये थे एक गुरू गुण होगा और एक लगू गुण होगा अगर आप चांवल खाओगे तो तो क्या होगा चांवल अंदर जाएगा वह मदूर रस्तों है लेकिन सेलुलर लिवल में जाकर करके उसने गुरू गुण के हिसाब से बरताब करना है यदि आप काली मिर्च दाल चीनी अगडम बगडम डाल करके चाय बना करके पियोगे तो अंदर जाएगा कटूरस के आदार पर अंदर जाएगा अंदर जाकर के जो कारिय ओगा सेलुलल लिवर पर वो क्या होगा वो लगू करने वाला होगा अब लगू क्या करेगा लगू हर चीज को हलका करतेगा चाय वो औरगन हो चाय वो आपके आख हो, बाल हो, सीर हो, सरीर हो, लिवर हो, किड़नी हो, इवन की मल हो, धातू हो, हर चीज को वो लगू करेगा जो गुरू है, जिसमें पृतिवी और जल माबोद कल हमने पड़े थे, गुरू यानि जो सब चीज को बढ़ाए, जो ब्रिम हट करे वो गुरू, और जो छरन करे वो लगू, कल के संदर्वा बता रहा हो, अब यहाँ पर आपको रसों के संदर्वा में एक चीज लिखिए, जल और पृतिवी से मदूर रस, यह आपने लिखा है कि नहीं, यह पता है कि नहीं, मदूर रस में जल और पृतिवी, आमल रस में पृतिवी और अगनी, फिर से लिखा दीजे गुरू जी, फिर से लिखा दीजे गुरू जी, यहाँ पर है बिल्कुल, आप देखी ज़रा इसको देख रहे हैं किने इसकिन में जी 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 इसको थोड़ा जूम कर दीजिए थोड़ा मैंने कर दिया अलोजा मैं बता रहा हूं जो रस है रस में जल और प्रिथिवी ये दोनों मिलके मदूर रस उत्पाधन करेगा अब देखने जबर जस्त चीज देखे जा रहा हूं आज आपके में अधन्यावा सर्फ अमल रस प्रिथिवी और अगनी सुसुरुत जो कहते हैं कि अगनी और जल अमल बोलते हैं लेकिन हम जो चरक और व्रिथवाग बटक के हिसाब से जाएंगे तो प्रिथिवी और अगनी अमल ठीक है लवडरस जल और अगनी कटूरस वायू और अगनी तिकतरस वायू और अगनी कसायरस वायू और प्रिठी अब इनके इसको ना इसको अराम अराम से बताएए कुछ जो मैंने पीछे आपकी उसके से देखा दा बैस साइट पर उसमें से थोड़ा गलत लिखा हुआ है म जैसे अभी अमले में बताया आपने अगनी और प्रत्वी हाँ मैं आपको कहरा हूँ अगर हम सुसरुत को हिसाप चैने तो वह अगनी ये अमला है और इसे के आगे लिखा हुआ था सर अमल रस के आगे काफ और पित को बढ़ाने वाला और बात को अरने वाला हाँ हाँ वो तो ही ना वो तो अभी भी हम वही बता रहे है जल और प्रितिवी जल मावूत प्रितिवी मावूत दोनों मिलके मदूर रस बनाएगा पृतिवी मावोत और अगनी मावोत दोनों मिलकर अमलरस बनाएगा चरक और वागवटे के इसाब से इसी को ज्यादा लोग मानते हैं लवडरस जो है जल और अगनी मावोत मिलके बनेंगे कटू रस वायू और अगनी तिकतरस वायू और अगनी कसायरस वायू और पृतिवी अब यह जो रस जैसे आपको आपने रजगुल्ला खाया तो रजगुल्ला सरीर में जाएगा तो जल और पृतिवी के परमाडू के रूप में जाएगा अगर आप इमली खाओगे तो इमली सरीर में पृतिवी और अगनी के रूप में अंदर जाएगा पृतिवी का जो कारिय वो करेगा अगनी का जो कारिय वो करेगा लबन जो नमक है वो जल और अगनी के रूप में अंदर जाएगा कटू वायू और अगनी के रूप में तिकता वायू और अगनी के रूप में वायू और आकाश के रूप में तिकता और वायू और प्रितिवी के रूप में कसा है जो मधूर है जाला और प्रितिवी वाला इसका गूण है अलंग गूण दो बहुत है लेकिन मुख्या गूण जो हर किसी में होगा वो तीन गूण है उपर देखिए गूणों में स्निक्दा सीता गुरु यह तीन गूण है यहाँ पर तो इसे आप नूट करिए स्निक्दा सीता गुरु थे आप देखो न सामने लेक्ट अपने देखिए थोड़ा आपके जो मूबाइल है उसको थोड़ा जूम करिए ना आप पर जूम करने से दिखा ही देगा यह हes तो मधूर रस जब फशलियम voz में कौन सा गुर्स है मदूर रस जब सरीर में जाएगा तो जल और प्रिठी भी माबूद जाएगा किस तरह से कर्म करेगा कौन सा गुड़वाला होगा सनिगध सीत गुरू यह सबी कफ को बढ़ाने वाले है सनिगध सीत गुरू मदूर रस अमल रस में सनिगध उष्ण लगू देखो अमल में पृतिवी और अगनी है तो पृतिवी होने से सनिगध गुण होगा अगनी होने से उष्ण और लगू गुण होगा अमल रस में मदूर रस में जो गुरू गुण है वो प्रिथिभी महाभूत का है सनिक्दा और सीत गुड जो है वो जल महाभूत का है सनिक्दा गुड ऐसे ही आमल में अब ये जो सनिक्दा उष्ण लगू जो है ये वैसे तो जल और अगनी की इसाब से ये सुस्रुत मुनी का ये बचन है लेकिन स्निक्द जो है यहाँ पर प्रिथि भी महाभूत का स्निक्द हो गया और उष्णा और लगू यह अगनी का हो गया द्यान से देखना इसको लबण में जल और अगनी है तो यहां पर स्निक्द गुण जल का है और उष्णा और गुरू यहां अगनी का है लबण कटू में वायू और अगनी है तो यहां वायू का रुक्षगुण है और अगनी का उष्णा और लगुगुण है वायू में लगुगुण भी होता है कटू इसलिए कटूरस जो होता है वो कफ के एक दम भी परीत है में है हुआज़े जलका कटूरस कि सब्सक्राइब हुआ है कर्दूरस लवाण के अंदर अगनी का गुरु गुड्न कैसे है हां जी जलका है वो जलका गुरु रु जलका गुरु नहीं सर ने अगनी का बोला सर गुरु कुण है यह जो है इसलिए थोड़ा आगर हम यह शूष्रुत के इसाब देखेंगे तो यहां चाहिए है जल और अगनी होना चाहिए जब अमलरस में जल और अगनी हो तो जल में चाहिए होगा और अगनी का सुष्ण के इसाब दिछ घंड में करें और लवन से जो आपने गुरू लिखा वाँ हम हटा दें उसे सो हटा डूरी ओचरक में तो फिर सब्सक्राइब इंग जाना डूर। पटाय था प्थिपी और जल जो है गुरु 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 घुरुडबाय है पायु अकास और अगनी ये लिलकुगुडवाले है आपने बताय la से कर चौट फिर जल से का गुरू हो गया औहEverything जो है पूट हो गया जे उख्र लीक्ता हो गया जौट तो वायू और अगनी कटू में तो वायू का हो गया रुक्षा और लगू अगनी का हो गया लगू और उश्ना तिक्त में वायू और आकास है तो आकास का कौन्चा कुण है अगनी है आपने पहले अगनी लिखवाय था कटवाय का का ने आकाश है आकास का शीट और लगू दोनों हो जाएंगे सिर आकाश में तो और शीत भी तो होगा ना शार फिर अकाश है इन दोनों से तिक तरस बना है तो यहां पर रुक्ष सीत लगू है तो आकास में लगू गूण हो गया और वायू का रुक्ष सीत हो गया आकास का लगू हो गया वायू का सीत हो गया इसको समझना आपके लिए भी मुश्कीले और समझना मेरे लिए तरदा खिचणी वला है लेकिन इसमें पंग्य लेंगे तो हो जो अब आ रहा है आप लोगों को समय ब्ंगया हो रहा है एक समझ में वंने से बहुत इजी होगे ये बनाने गुरु जी कसाय का क्या बताए है गुरु जी कसाय का क्या बताए है वायू और प्रिधिवी कसाय है और कसाय में रुक्षा सीत गुरु ये तीन गुर्ण है अब वायू का सीत और रुक्षा हो गया प्रिधिवी का गुरु हो गया तर आकाश में भी हम सीत गुन नहीं ले सकते नहीं आकाश में सीत कैसे एक तरफ से हम आकाश को कह रहें कि ये तो निर्गुड है इसके तो आकाश का तो कोई गुणी नहीं है तो आकाश का कुण सा लेंगे सा लगु दे रहे हैं लगु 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 वैसे अब्यक्त बताया है वायू को अब्यक्त बताया है उसका कोई गुण नहीं है वैसे आयर्वेद बोलते है आकाश का कोई भी गुण नहीं है अब्यक्त अब्यक्त यानि जिसका कोई व्यक्त नहीं है उसके गुण व्यक्त नहीं है वह अव्यक्त है अव्यक्त है आकास लेकिन फिर भी अगर हम लगू कहेंगे तो भी चलेगा लगू मीच हलका तो आकास गूंड जब बढ़ेगा वायू में जो आकास गूंड है तो वह जब बढ़ेगा तो सरीर को लगू ही करता है तो हम लगू कह सकते लेकिन सीत तो हम कह नहीं सकते ना वो रुक्ष कह सकते रुक्ष कैसे कहेंगे सिर्फ लगू हम कह सकते अगर नहीं भी कहेंगे तो चलेगा अव्यक्त गुण के हिसाब से हम आकास को छोड़ देंगे लेकिन अगर कहेंगे तो लगू हम कह सकते आकास अब यहाँ पर एक चीज और ज़रा आप नोट करिएगा मदूर रसबे जल और प्रितिवी माबूत जहां गुण में स्निक्द सीत और बुरू है यहाँ पर आप लिखिए कि यह सरीर के अंदर आप करता क्या है मान लिजे कि आपने कोई तीत खाया जो मदूर रसब्रदान है और उसमें स्निक्द सीत गुरू कुण है होने के बज़े से क्या हो गया यह क्या करेगा यह सरीन में ब्रिम्हन कर्म करेगा लिखी ज़रा ब्रिम्हन कर्म करेगा शरीर में ब्रिम्हन कर्मा ब्रिम्हन यानि बढ़ाने वाला ताकत देने वाला बढ़ाने वाला बल को देने वाला ब्रिम्हन यानि किसी चीज़ को उठाने वाला बढ़ाने वाला ब्रिद्धी कर्मा करने वाला ब्रिम्हन दूसरे नमबर में मदूर रस जीवन कर्मा करने वाला है अब ये जीवन कर्मा सेलूलर लेवल में भी हो सकता है और अरगन लेवल में भी हो सकता है और सरीर के टीशू लेवल में भी हो सकता है भार्जे के जीवन कर्मा मादलब की देख लो क्या होता है जब पांडू रोग होता है तो पांडू रोग में क्या बता जाता है रक्त में जीवन कर्मा की कमी होती है बहुत सारे कैंसर में रक्त में जीवन कर्मा की कमी होती है जीवन कर्मा की कमी होने के वज़ सरी बहुत तो यह सारे चीजें होता है तो इसलिए हम यहां जला और पृतिवी महा बहुत वाला गुण क्या है स्निक्दा सीत गुरू जिसमें चिकना अठ है सीत यानि थंडा है गुरू यहां जो गुण वाला क्या करेगा प्रिम्हन करेगा जीवन करेगा आयूश्यकर आयूश्यकों बढ़ाने वाला होगा वल्य यानि बल देने वाला होगा और एक अलग सा आप लिखिए मदुरामल लवणा कटुतिक तक साए मदुरामल लवणा को बोलते हैं मल और मुत्र सिन मुत्र सिन बिन मुत्र बताए जाता है यानि कि मल और मुत्र के मात्रा को बढ़ाने वाला है पिष्टकशाया उसी मात्रा को घटाने वाला है कि कहने का मतलब अगर अगर स्नीकदा सीता गुरुबूण अगर बढ़ता है किसी भी लेवल में तो मल के गुण को भी वह बढ़ाएगा मल क्या है कान का मल नाक का मल आख का मल बाल यह सारे मल है या कोलेस्ट्रोल हो गया ट्र सारसी मल है जैसे जैसे फाइबरोईड बढ़ेगा जैसे धर के यह से यह वहम आा बढ़ेंगे जैसे जैसे चीजें बढ़ेंगे इसका मतलब है शारीर में प्रितिबी और जल-मामभुत वाला जो जुछक्षिस flame में बढ़ रहा है तो रोगी से पुछो बढ़ रहा है तो बढ़ाने वाले क्या चीज़े रोगी कर रहा है का पी रहा है पुछ तो खा रहा होगा ना क्योंकि सरीर के लिए ध्यान देना कल पर चो हमने क्या पड़े थे विशेस कर्मा और सामान्य कर्मा पड़े थे कि नहीं पड़े थे सामान्य कर्मा चीजों को बढ़ाता है और विशेस कर्मा चीजों को घटाता है दोध पिया तो दोध बढ़ेगा मांस खाया तो मांस बढ़ेगा अगर कोई व्यक्ति बोलता है कि सर मेरा मोटा पा पढ़ रहा है तो हमें क्या देखना है सामन्य कर्म हो रहा है यानि कुछ तो यह खा रहा है जो कि इसके मांस को बढ़ाने में सयोगी है कुछ तो खा रहा है श्रिप दबाई देने से बात नहीं बनती है अईरवेद में है तू क्या है तो पहले ही चरक नहीं सीधा स्पष्ट बोल दिया अभी जो हम पढ़ रहे है ये भी सुत्रा है सीध गुरुगुण वाला कुछ तो खा रहा है वह श्रिप खा नहीं रहा अगर वो आदमी मतमस्ता होकर के दीन में शो जाता है कोई टेंसन नहीं लेता चीनता नहीं करता तो भी जला और प्रिटिवी माभुथ बढ़ने की क्रियां ये एक्टिविटिचे होने वाली जला और प्रिटिवी माबूत बढ़ने वाली व्यवस्ताइं हो गई इन क्रियाओं से भी स्मिक दा सीत गुरुगुंड बढ़ेगा तो स्रिफ खाने वाली चीजों से जल प्रिटिवी बढ़ा नहीं कुछ एक्टिविटीज भी वह करता है दिन बर अगर कुछ नहीं करता सोता रहता है मस्त रहता है कोई टेंजन नहीं लेता कोई फिकर नहीं करता किसी चीज का तो भी ये गुण बढ़ेंगे जल और प्रिटिवी वाला मदूर रस वाला तो शिन बिंड मुत्र यानी बिंड यानी मल यानी स्टूल वाला मल या कान का कोई भी मल और यूरीन को बढ़ाने का काम कौन करता है मदूर रस करता है यह जो मदूर रस है कफ कर कफ को बढ़ाने वाला और वात पित को खत्म करने वाला होता यह तो आपको पता ही है अब इससे अतिस सेवन जन्य बिकार क्या होगा मल लो कि कोई आदमी मदूर रस प्रतान कोई चीजों का सेवन करता है और निरंतर कर रहा है तो क्या होगा स्थाल लिया मोटा पा बढ़ता है मोटा पा बढ़ते हिसाब में हम कह सकते हाँ इसने स्निक्दासीत गुरुगुण वाला कोई क्रिया किया हुआ है तो इसका विपरीत क्या दिया जाए स्निक्दा के विपरीत क्या हुआ रुक्षा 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 जो गुण है उसके विपरीत द्रभ्य दो द्रभ्य यानी ऐसा जड़ी कुटी दो जिसमें उस स्निक द सीत गुरू इन गुणों के विपरीत गुण हो जैसे की देखो क्या क्या है अब आप खुद देखो ना किसमें है विदारी कंद अरे नहीं कहां विदारी कंद जा रहे हो बई आप रुक्षा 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 अच्छा का निवादा को अरे नीम के पत्ते देख लो क्या गुण है निम के पत्ते में बांक करने वाद्ट नें तो करते हो क्या इस म precon närगे sharp है इत टोते हैं वो तेक्त जीकत टिक्त जार सेर्क नियम्य पत्थे कट्व उटत कोते है टेक्त कर्वा सेट होते हैं सुन्न कर्वा कट्वा सॲृह होते हुल्य तिकल्ध गॉडिया होते Dartmouth नहीं सिक Jennifer अच्छा तो उसके विपरीत गुण वाला जिसमें रुक्षा ओष्णा और क्या गुरू रुक्षा ओष्णा गुरू नहीं लगू क्या क्या हो सकता है सारे तो है मालकांगनी में स्निक दगुण है मालकांगनी सोंट गरम पानी तो भी हो सकते है कि देजी गरम है तो लगू है करम दो उस्षना है यह करम है दर रुक्ष सह सोंट हो गया सब कुटकी कुटकी है क्रिक कि अई गएक के था थिर नहीं होगे यहां जी है यह सब इत्मा है जिसमें उष्णा है रुक्षा है देखो बच बच जो है बच उष्णा भी है रुक्षा भी है और आपका लगू भी है और सब काली में चुई तो आती है ना काली में काली में दाल चीनी दाल चीनी सोंट है सोंट आ गया है तरह आगे उष्णा बस सिदी सी बाते उष्णा और रुक्ष लगू रुक्ष आप दूसरे नम्मर में अगर स्निक्सित गुरुबुण अगर बढ़ता है तो अरूची अरूची होगा तिस्रे में कास स्वास होगा गलगंड होगा गंड माला होगा स्लीप असर पिर से बूर अहां गंड माला कुंसा कुंसा गुण गलगंड और गंड माला है हां है तो कुंसा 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 उसके लिए tämä यहां पर भी वह यह अपका बदूर मदुर फट बढ़ने से बढ़ता है यह सारे आहां हो है मदुर बढ़ने से बढ़ता है आप लोगों को पता है यह थायरव से बढ़िया अब नहीं सर आता है तलाब में मिलता है जल कुम्भी बहुते हैं उसको जल कुम्भी पानी से उसको दो लेना उसको पुरी तरसे दूप में सुखा लेना बाज में उसको जला लेना अगर नमक बनाओगे तो अच्छी बाते नहीं तो वैसे ही सफेद राक को अच्छी तरह से पीश करके उसको मतलब की लगा लो की कैप्सुल बना लो उसका हाजार एमजी करता है और वहाँ कैप्सुल आपने रोगी को देना है बहुत अच्छा काम करता है इसमें सबसे बड़ी अच्छी यह कौन से वाले थायरोड में करता है अच्छा दोनों में दोनों में काम करेगा त्षब नहीं करेगा करता है अज लेकिन दूसरा है वह क्या वक्ति उसको कचनार कचनार का घनवनवती आप भूद बनाओ अगर लाल रंग का जो लाल होता ने लाल कछनार आलंके पुस्तक में तो सपेद कचनार की बारे में लेकिन लाल कचनार का प्रयोग में ने किया हुआ है तो उसका रिस्पॉंस मुझे अच्छा लगा सरे कंचनार गुगल भी आता है न हाँ गुगल भी आता लेकिन गुगल भूमें नहीं देना है आमने थाराइट में विसार कंचनार के पत्ते दे सकते हैं छाल ही देनी है छाल छाल कि तो गलगंड हो गया गंडमाला गया यह मैं आपको बता रहा ऐक हुँ दड़न हो लोगों के बड़े बड़े यह हो जाता है कि उसके बाद आगया डायवीटी जो हो उड़ज सर्टारिए दिशुद में लीगें वाम पेट में कीड़े हैं पेट में हो गया या कहीं भी है कीड़े हैं तो यह जो क्रिमी हाजी यह लिपोमा वगर आभी चर्पी की गांट जैसे होती है वह भी होती है शिजे मतलब कहीं भी कोई गांट होती है जिसमें पानी भरा हुओ या कुछ भी उबरा उबरा सा दिखे उसमें सारा यही है सारा उसमें प्रिति भी महाबूत है आमला में कौन पूछनी थी इसमें हम अगर कफ बढ़ता है और सरीर में स्नेग लग हूँ और शीद गुन बढ़ता है तो इसमें सिर्फ एक काली मिर्च जैसे की काली मिर्च चाह सौंट सिर्फ एक ही चीद दे सकते हैं फिर कुछ दवाओं का मिशन बना कर देना होगा और भी मिलाना है और भी मिलाना है वो डिपेंड करता है रोगी के पहले हमने पूरा आवस्ता को देखना है और उसके बाद दवाई को समयोजन करना है मान लिजिए आप देखो जो काली मिर्च है वो तिक्षना रुक्षा और ओष्णा गुणवाला तिक्षना गुणवाला आए वो तो तिक्षना होने के बज़े से अब तिक्षना जो हता है सरीर को बहुत जल्दी लगू करता है कमजोर करता है तो अगर मान लोग की सरीर ब उसमें कुछ मिला नहीं आप काली मिर्च दे रहे हो और खांसी जो है शरीर उनका थोड़ा कमजोर है तो हम क्या करेंगे काली मिर्च के साथ कुछ ऐसे चीज मिलाओगे जो की मधूर रस वाला होगा कि मिश्री डाल दें सर थोड़ी से कुछ भी उसने मिश्री डारेक्ट तो नहीं मिलाना कुछ भी ऐसा स्निक दरभ्य दे दो स्निक द गुण वाला कोई चीजिए घी दे सकते हैं सर घी कि अधिन जो है कैसे गुन होते हैं क्योंकि सौंट का विपाक तो आपने मदूर बताया था ना विपाक मदूर है लेकिन उसका जो ही कि कटू रस है किस पोद है में कौन से खिर सौंट तो नहीं दे सकते हैं आगार यह सब आगी बतारी जिए स्वान कोई प्रॉब्लम है जिसके अंदर सूजन या कुछ आ गई है पानी भर गया या कुछ भी हुए तो उस के इसके अंदर सर सॉंट नहीं दे सकते ना चाहे वो कटूगुन वालिया है क्योंकि उसका विपाक मदूर है काम करता है विपाक से उस स्थानिक स्थान में कोई समस्या नहीं करें किस पोध्य में कौन सा गुड़ है इसकी लिए तो सर फिर पढ़ना पढ़ेगा सर तो हम पढ़ेंगे ना इसी चरक में अभी उसी के तो तैयारी कर रहे हैं अभी यहां पर हम आपको पूरा अतरवे पु अधर अधर नहीं सब मुझे पता निये तो सब उसमें आगे आएंगे ना आएगा वह पुरा आपको सारे आपको समझ बेहां देगा अचार जी आजी यह जैसे कि सब महुआ होता है हमारे उदर आप महुए का पेंड़ होता है पल होता है वह भी मदूर है रस में और वह उ अधर नहीं आपको सब्सक्राइब करते हैं ना दिमाग में उतना है जिसके फोल का ना सरा हम जब इमार्यों का इलाज कर रहे होते हैं तो उस केस में सर हमें विपाक कभी नहीं देखने सिरफ हमें जो अभी हम इलाज कर रहे हैं उसके गुण करके ही लाज करना है विपाक देखना ही नहीं है कभी विपाग भी देखना है सब्सक्राइब क्या क्या है रोचन रोचन का मतलब होता है मन लगना भोजन के प्रति जैसे लोग के देने सर खाना खाने का मन नहीं करता है यानि कि रोचन कर्मों की कमी हो रही है तो यह अमलरस जो है वहाँ इसलिए जब भोजन कर रहे होते हैं तो बोजन करने से पहले अगर भूक नहीं लगती या खाना खाने का मन नहीं करता है तो कुछ अमलरस को दियाता है या देखो हमारे हिंदू परमपरा में रोटी या कोई भी हम खाते को बीच में हम खटा अचार खाने का हमारो परमपरा है नहीं हाँ ऑचार हम खाते क्योंकि आण trafficking को रोचन रभ्य बता यह एक सीज में Аप बता un भोजन के बीच में अगर हम कोई भी दवई खाते है तो वो हमारे समान वायू को हिलिंग करता है यानि आपकी अगर ये भी इसके उपर भी में एक दिन क्लास दोंगा आप लोगों को कि कौन से वायू कौन सा दोश में जो हम जो दवाई खाएंगे वो किस वक्त खाएंगे तो अमलरस जो है उसमें स्निकदा उष्णा और गुरु ये तीन गुण है तो अमलरस में स्निक्ध और उष्ण जो गुण है या पित्त का हो गया और गुरु गुण जो है वो किसका हो गया? किसका हो गया? पृतिवी का हो गया तो अगनी और पृतिवी या अमलरस को करते है तो उष्ण गुड जो है वो अगनी का है गुरु गुड जो है वो पृतिवी का है स्निक्द गुड भी अगनी का है कर्म है रोचन करना यानि भोग को बढ़ाना दीपन करना यानि अंदर के अगनी को हाँ जी इस निदा आपने अगंई का बताया इसनी तो सरफ प्रिथरी का हुना छी खूर फेस में न एक प्रकार का तरल पदार था जह ले लिखेदे न लोग सार मेरे फेस जो है ओली फेसे जो फेस है जो ओली है वो क्या है वो पिट्द्द विजे से हो रहा है क्योंकि पित्त में जो द्रबगुण होता है न वो चिकना होता है द्रबगुण पानी जैसा नहीं होता मदूर कफ में जो द्रबगुण होता है वो कैसा होता है जस्ट पानी जैसा होता है उसमें ओईली पन नहीं होता है लेकिन पित्त में जो द्रबगुण होता है पानी जो होता है पिट्मेन suicide सिंगदा होता है यानि कि एक्तम चिकना जिकना होता है तेल जैसा है जासर lite कर्म करता है अमलगरश हो इसे पाचन करता हैं अमलरश इसलिए भोजन में हम अचार खानेकर है अर्षक किताब इस एक अमलरश अन्लोमन कर्म करता है क्योंकि अमलरस में पृतिवी महाभूत है और पृतिवी को अनलोमन कर्मा याने नीचे की ओर जाने वाली क्रियान मान लो कि अगर किसी को कब्ज होता है किसी को कब्ज है तो हम उसको अमलरस दे सकते हैं अमलरस किसी को भोग नहीं लगता पेड़ साफ नहीं हो रहा है कव्यों होता है खाना खाने का दो क्यों क्या करेगा वह अनलोबन कर देगा मल को मुत्र को सब जैसे कि यह आपान वायू उपर की तरफ चलने लग जाता है तो इसमें दे सकते हैं मामला तो नीचे वह वह नीचे क्यों करेगा कि कमी हो रही है चार की अधिकता हो रही है जो छार होता है रही है जितने भी जो बीरे चन करनेवाले दबाई है तो सबी क्या है गुरुगूड वाले होते हैं वह सब क्योंकि बिरेचन करने का मतलब है नीचे की और चीजों को ले करके जाना तो नीचे की और ले करके वही जाता है जिसमें गुरु गुर्ण होता है प्रिति भी महाबुत होता है कोई दूसरा नीचे नहीं ले जाएगा वायू आकास ये तो एकदम उपर ले जाते हैं और अगनी भी उपर ही ले जाता है उड़ा करके उपर ले जाएगा हलका होता ने लगुगुण वाले होते हैं तो मालो कि कोई अगर कब जो हो रहा है मल साफ नहीं हो रहा है थोड़ा जाता है फिर नहीं जाता है इसका मतलब है गुरुगुड की कमा मतलब की कमी हो रही है कभी कभी क्या होता है मन्दागणी भी होता है और उपर सेठ सब्सक्राइब है तो यह हमने इस्थानिक प्रतिभी माभोत की कमी है, ऐसा समझ जा कैंगे, स्थाने की यानी वो सापानचेत्रव PR और आब रिष्य करेज़ अब अमलरस को सब कुछ देने वाला है, सब कुछ करने वाला है, लेकिन सुक्र को सुखाने वाला है, क्या है, सुक्र धातू को ये कम कर देगा, इसलिए ज्यादा खट्टा खाने से धातु छीड़ हो जाता है जो पुरुस ज्यादा खट्टा खाते हैं उनके सरीर में जो शुक्क रहे उसमें स्पम की कमी उसमें जो है की संतानुत पादन कारक्शक्ती खत्म हो जाता है तो अगर ऐसा है कोई अब देखो यहां पर अमलरस के कर्म से हमें पता चला अगर कोई आजमी आया आपके पास कहने लगा कि सर मेरे तो संतान नहीं हो रहा है तो हमने यह पुछना है समझ में आरहा है आप लोगों को हे तुम्हें अमलरस खाते हो क्या कट्टा चीजरी खाते हो क्या ठीक है स्नीक दाहे उश्न्न, गुरु गुर्ण ज़रूर है गुरु गुर्ण जो होता है कि प्रिदिभी माबुत के लिए ठीक है प्रित्वी मापु जो हे थोड़ा बल देने वाला है अमलरस बल भी देता है सक्ती बर्दख है सब ही चीज़े ठीक है गुरु माद गुरू के हिसाब से ब्रीम्हण करने वाला है अमलरस सेज़ में थोड़ा चा दिखा वटी ही सही ताकत अमलरस देता है लेकिन बड़ी बात है कि यह सुक्र को खत्म कर देता है इसलिए जो कमजोर प्रक्रितिस के सुक्र च्छे हो रखा है उनके लिए अमलरस का मात्रा क पूछ रहा था सर अगर पूंस्टी पेशन मान लीजिए अगर पित की गड़वली की वेज़ से हुआ है कि पित्र जादे बनना उसकी वेज़ से भी कॉंस्टी पेशन हो रहा है तो वहां पे अमला रस नहीं देंगे न आप खुद इसको आप लोगों ने खुद दिमाग जाओ इसका आप लोग खुद से इस सुट्र को लिख लो और अपने आप इसके उपर आप लोग भी मर सकरो सर पित बढ़ने से कॉंस्टी पेशन होता है कि पित बढ़ने से भी होता है बिल्कूल होता है क्योंकि उसमें अगर उश्ण गुड़ बढ़ेगा तो कॉंस्टी बढ़ा है और किस कारण से वह गुड़ बढ़ा है मैं आपको बार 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 बोलता हूं व्यादी का नाम मत कि नहीं है वह लक्षण और वह लक्षण का है तो क्या है यह दो चीजिए अगर आपने अपने आपको उसका इला समझ में आएगा यह इस गुड़ों को पढ़न करता है स्निक्दा है और कि panicer है अगहर बार अ करने वाला है अमलरस होने के वजह से कफ को बढ़ाता है इस निकदा होने वो रुक्षक विपरी थे तो रुक्षा, सीता और उष्णा इन तीनों के विपरी तो ये इसलिए प्रोपरली वात हार है तो अगर किसी के सर्में वायू बड़ा हुआ है और ऐसे में उसको अगर वो बोलता है कि मुझे भोक नहीं लगती कभज हो रहा है वायू बड़ा हु हुआ है मगर भोक भी नहीं लगती घुबशीज स्वान गम नहीं तो कि मंनने करता कि अनलोबन करम नहीं होता तो हमने अपली अम्ल्व रसो य अखिलर वक्हिल करता है और आप में जो बोल रहा हुआ है उसको ग्यान सिंट है खतने का मन नहीं करता हनुब्पन कर्वा नहीं होता तो हमने अमलरस देना है लेकिन उस वायू को तो मदुर रस भी खत्म करता है वायू को अमलरस भी हरन करता है मदूर भी करता है पर सर्व अगनी नहीं बढ़ाता ना रुको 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 पहले आप में जो बोल रहा है उसको ध्यान से सुनिया ना एक तो हमने अमलरस वायू को हरन करने के लिए कप देना है किस कर्णिशन में देना है जब रोगी आपके सामने आके बोलेगा सर मेरे को खणखाने का मन नहीं करता देपन नहीं हो रहा यानि भोग नहीं लगता पाचन सही नहींग है और खाय किसी सबयों कि कपन करता है कोई दिक्त कत नहीं है लेकिन सरीर में कमजोरीपन है देखो मदूर रस का जो कर्म है अगर उसकी कमी हो रहा है तो हमने उस वायू को क्योंकि वायू बढ़ने से हो रहा है उस वायू को खत्म करने के लिए हमने क्या देना है मदूर रस देना है अमल रस की कमी होने से वायू अगर बड़ा हुआ है तो वहां क्या होगा रोचन की कमी होगी दीपन की कमी होगी बाचन की कमी होगी तो वहां हमने अमलत देना है आया समझ भी किस वायू में अमलत देना है किस वायू में मदूर देना है आ रहा है कि नहीं कि अधर उधर मन देखो तर्व होई सोचती हुना जो आप बताते हो उसको सब्सक्राइब अरे भाई आप थोड़ा इसमें आना क्या है यार आभी भी थोड़ा आये तो फिल क्या करोगे अधर इम्याजिन करकर के देखते ना ऐसा हो तो ऐसा होगा इसलिए दर उधर देखना सब्सक्राइब का जो कर्म है वो मैंने आपको पड़ा दिया वो चीजें कम है और वायू बढ़ा हुआ है तो अमला रस देना है मदूर रस के जो कर्म है वो कम है और वायू बढ़ा हुआ है क्योंकि वायू बढ़ने से यहां पर अमला रस की कमी होगी और मदूर रस की कमी होगी कि भॉप थिकाने लगाने के लिए एक दो यहा हम ने चीजे देख लिया इस प्रस जब बढ़ता है तो रखत बिकार होता है नोट कर लिजेगा जर्णा इस तरिक अंचत्र के आम र News को सोचना है रखत बिकार हो गया सोथ कहीं सोयलिंग हो रहा है कहीं पाक कहीं पर कोई चीजे पक रहा है मवाद जैसा बन रहा है दाह कहीं जलन हो रहा है कंडू कहीं कुझली हो रहा है पंडू कहीं खुन की कमी हो रही है या खुन में एकदम पिलापन हो रहा है दृष्टि मांद्या आंकों में कमजोरी आ रही है कि यह हम कह सकते हैं अती से बन जंने विकार बहुत ज़़ाने का सहसे बन करनेसे रग्त विकार शोथ पाक सोद यानि स divisions पांग यानिन लगालों के या न मुवाद बनना अधायनि जलन होना कंडू यानि कुझली होना वांड़ यानि आपका पिला बन सलीर में वहना दृष्टि-मान्द्य हो गया आक उसे देखने का कमी रक्त-पिता होगिया ब्रहम यानि चक्कर ओग धिशारे सारे अमलरस के आती सेवन से होनेमाली ग्यादिक सार चक्कर कैसे बहते ना कि यह नहीं कि अमलरस के बढ़ने से होता है यह ऑप undoubtedly और टतिक से सब्सक्राइब करने कि अब आगया लवड रस को पढ़ करके आज नमस्कार करेंगे लवड में आगया सिनिक दा ओशना गुरूप अब देखो सिनिक दा ओशना जो है उस लवड में अगनी है सिनिक दा और गुरू है उस लवड में अब यह सोसृत के हिसाब से लिखा हुआ यह प्रिति भी है अमलरस में जला और अगनी बोलते है वो और लवड में दोनों के विचार को देखना पड़ेगा न अब बाद में ऐसे हरीतु विचार में आचार्यों और मत हैं कि हेी तो जो होता है वहित कम को बढ़ाने वाला ही उता है को liegt अब लहां करало Coach तो ऑफेख कम कुले है ये उस्णिक गुरू है न अंदम जैत जो कि है और लवड में इसने का उसने गुरु है इसने का उसने गुरु है लवड में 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 होगा ना गुरुजी लवड है अमला में अभी वही बात है यहां पर कंफ्यूज होने का कारणी यह है कि तो गुरुजी चरक से पढ़ाई है ना चरक से क्यों तो चरक से फिर चरक से आप अमला को हासर और लवण को लगू मानो बस शिर्प चरक से जाओ लवण को सर गुरुई मानेंगे ना क्योंकि इसमें लवण को लगू मानेंगे लवण में भी तो जल है वो तो फिर गुरुई हो गया ना अमले में ज़र मानेते हैं सर ऐसा तो नहीं है कि जैसे लवण का जो विपाक है वो मधू होता है और मधू जो होता है वो लगूता तो सवरी गुरूता पैदा करता है यह भी हो सकता ऐसा भी जी सही कहरें और फिर सब्सक्राइब लवण नहीं यह वी पाक के इसाब तक गुरू नहीं बहुत रहा है यहां यहां पर लवण में हम स्नुक्ता उट्रवी मानेंगे जी गुरू मान लो इसके गुरू है गुरू कैसे होगा क्यों ऐसे में जल की वज़ा से जल की वज़ा से गुरू मान रहे हैं लेकिन अगनी भी तो है अगनी तो लगू होती है न ए एक सेखाण एक सेख़र यह लवण के लिए लवण का पहले आप जब कर्मा पढ़ोगे तो आपको यह गुरू और लगू समझी में आएगा चलो कर्म पढ़ क्लेदन क्लेदयती क्लेदन करने का मतलब क्या है आपने फर्स में सर्फ डाले होंगे सर्फ क्या करता है वहां पर आपने फर्स में जब आप सर्फ डालके पानी डालते हो और उसमें रगण मारते हो तो पुरा एकदम फीज जैसा बन जाता है फर्स में और सारे वो जो है कि च चिपक चिपक करके उन गंदगीयों को तोड़ने का वो काम करता है तो क्लेदन करने का मतलब है जितने भी कफ का जो परमाड़ो है उसमें उसके चारों और भर जाना और उसको क्लेदन करना एक तम उसको धिमा कर देना उसको मंद कर देना उसको एक तम घलका कर देना क्लेदन कर्मा है ये क्लेदन कर्मा जो है स्निक्द लवड में जो स्निक्द गुण है उसके वज़े से हो रहा है दीपन कर्मा लवड में उस्ष्ण गुण के वज़े से हो रहा है दीपन पाचन कर्मा जो है ये उसी उस्ष्ण गुण के वज़े से हो रहा है लेकिन छेदन और भेदन कर्म हो रहा है यहां पर शेदन कर्म तो चलो रुक्षा यह आपका उष्ण गुड़ से छेदन माल लो लेकिन भेदन जो कर्म है वो गुरू के बगत होगा नहीं भेदन यानि उसको तोड़ना उसको फोड़ना जया चाहिए इसमें गुरू क्याव रखना जया जए या लगू रखना चाहिए या इसमें गुरू होना चीह जो हम स kale तो बेदन करेगा नहीं न naar लिए नीयँ इसमें गुरू होनी इस सब्सकितर सकत सब्सक्राश इसमें लो होना कि छिमी होता है न अलग लवन का मतलब लवन है और इसने कह दिया कि आपका क्लेदन दीपन पाचन शेदन भेदन ये कर्मा है लवन का भेदन से आगे वाला कर्मा बिन गुरु का हो सकता था लेकिन भेदन कर्मा भेदन यानि उसको तोड़ना उस परमाड़ों को तोड़ना तो बिन गुरु के नहीं हो सकता है उसना से तो टूट सकते हैं गुरु जी उसना से तो छेदन हो सकता है बेदन नहीं नहीं होगा उसना से नहीं होगा उसना से नहीं होगा जैसे कि यह पित और कफ को कुपित कर रहा है मतलब बढ़ा रहा है त है यहां पर देखो एक चीज़ में बताता हूं वागबटा और चरक जो थे इन्हों ने आयुर्वेट का सिद्धा नतर जरूर लिका लेकिन बाद में काई चिकिसा के आदार पर अप्रेशन करने की विदी हमारे सरीर के अंदर के जो आरगन है सरीर की जो विशेज जो प्रिय प्रेक्टिकल में थे सरीर के प्राइक प्रयों कि अंदर के हर एक पारट को उन्होंने देखा है पूरा एक अपने प्रयोक शाला उनका और वो पुछन कुछ करते दे तो सुस्रूत के बात को भी हम इग्नोड नहीं कर सकता है इसलिए हम यहां पर लबण में स्नीक तव उस और पना कूँ फिर हाटा करके सार्लाइब करते तोणों इंक त्यूंहें निश्क्रिक मैं ड़ी स्रीक्राओनने लेकिन बूर्ण रहेगा आमला में रोचन दीपन पाचन अनलोमन रहेगा लेकिन लवड में किसी एक परमाडू के चार और बैठ करके उसको छेदन वेदन करने वाला काम रहेगा किसके वज़े से यहां पर लगू आया या गुरू आया कैसे इसमें तुम आले जी प्रिश्मी के वज़े से गुरू हो गया आमल में और लावड में गुरू किसके वज़े से हुआ जल की जल जल को भी तो गुरू माना गया है जल को लगू नहीं माना गया है ठीक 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 कल हमने जल को गुरू माना था ना बरती भी और जल माहब हो दिये यह कफ है तो कफ में जो विद्यमान जो जल है वह तो गुरू ही है कफ तो लगू है नहीं अगर लगू कफ होता तो अ कि मुकेश जी क्या कहते हैं कि मुकेश जी कुछ बोलते नहीं हो आप कि थोड़ा थोड़ा समझ मारा रहा है तो जल जो है इसलिए वो गुरू है को गुरू हो गया है कि इसका करिकारी होए ना सुर्ण समझ में नहीं आ रहा हैं षोड़ा समझ में नहीं आ रहा हैं इसपर प्त में जू जल है थे भी जल है न फिक तक जो जल है वह उ स्षेट न्य को जल गड़ा वाला एक तो पित herself यावड में जो जल है वह कफ्व tentang से जाना कि लोगों करें थे टेल यह तो इसी तरह से आम वाली अगनी को हम लगू माने लेते हैं नहीं उसको क्यों लगू मानेंगे आम लगाला आँवा तो अगनी तो लगू है यही ना फिर वो तो आपने तो पहले लगू लिखा हो था ना था हमने फिर उसे गुरू कर दिया लेकिन जिस तरह से यहाँ पर हम जल को लगू मान रहे हैं वैसे ही आम लोगे के इसके अंदर अगनी को लगू मान लेते हैं अगनी को तो लगू नहीं मानेंगे अच्छा अगनी को लगू ही मानेंगे ना उसमें जो जल हो गुरू जी तो गुरू जी पित्वी को क्या मानेंगे फिर इपनेयों ने कहा है खी होगा या तो लगों या तो गुरू होगा प्रित्वी तो गुरू होगा hmm अब तोगुरु होगा और थीक है गुरु जी वहां दोनो में गुरु हो जाएगा और होगा अमलाब लवन हमें दोनों मेंν गुरो होगा हां लडाई खतम दोनों गुरू है जी कि नो चलो लवण और अम्ला इन दोनों में देखते जरा अम्ल क्या करेगा दीपन पाचन जो आपका जो अगनी धरकला है उसको बल देगा बाचक द्रख अगनी को बल देगा है न और उसके बाद आपने जो खाना खाया है उसको पचा करके उसको अनलोमन करने तक अमलरस काम करेगा और लवनरस क्या करेगा ये कलेदन करम करेगा जो भी अपको आमरस है या जो भी आपका जो अन्न है या जो कुछ भी है उसको एकदम कलेदायती कलेदायती फिर अवसोस हैती पहले कलेदन क करेगा उसके बाद पूरा उसको सोंख लेगा सोंखने के बाद उसको छेदन वेदन करेगा यानि अगर मालो कि कभ क्या यह लबन क्या करेगा किसी चीज को पकड़ा उसमें क्लेद किया जैसे हम करते हैं सार्फ लगा करके अच्सी तरह से उसको उसके बाद फिर एक जटका मा सारा पानी से अद्धे एकदम चंचनाट करके चमकना शुरू हुगा तो यह लवन का गूड़ है यह इसलिए बरतन साफ करते पर लोग ज्यादा खटा नहीं डालते नमक ही ज्यादा डालना पसंद करते हैं तो लवन जो रस है अब उसका अतिसेवन जन्य विकार क्या है उसे आप लोग नोट करिए लवन को सुक्रकना बताया गया है यहाँ भी सुक्रको ग्णा यानी नश्ट करने वाला तो लवन में लिखिये नपुम्शक्ता बस सुक्र खतम कर देगा ज्यादा नमक खाओगे तो नपुम्शक बनोगे पलित खालित ये पालित सिर के बाल उड़ जाएगा बाल सपेद हो जाएगा बाल अगर सपेद हो गया तो यह समझ सकते कि हाँ नमक की अधिकता हो गई है रक्त पित्त रक्त पित्त में विसर्प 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 क्या है एक प्रकार का एक प्रकार के सुराइस जैसे इस तरह की समस्या होगा वात रखता गाउट बोलते जिसको तो यह सारे चीज़े समस्या जो है ज्यादातर आधिक नमक के सेवन से होने वाली व्यादी है तो यह हो गया लवड अगस है आज हमने लवड तक पढ़ लिया काल भी हम यह समय हो गया गुरुजी आजार जी एक कुश्चन दो